हरिओम, जय गुरुदेव। मित्रों, हमारे गुरुदेव पूज्य संत श्री आशाराम जी बापू का मजाक उड़ाया जाता है आजकल कवि सम्मेलनों में। ये हम सभी जानते हैं, कई वीडियो की लिंक भी आती रहती है, हम आप सभी हम सभी ने देखा है यूट्यूब पर ऐसे कई वीडियो मिल जाएंगे। मित्रों, जब इन कवियों को सच्चाई पता चलती है, जब उनको हम सच्चाई उन तक पहुंचाते हैं तो वे माफी मांगते हैं, किंतु माफी जब वो मांगते हैं, उसका जो वीडियो हम पब्लिश करते हैं तो वो बीस हजार, पच्चीस हजार, लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, हद हो गई, बड़े मुश्किल से वहां तक उसके व्यूज आते हैं। लेकिन जब ये लोग निंदा करते हैं हमारे निर्दोष व महान संत की, तो लाखों में, करोड़ों में तक व्यूज चले जाते हैं उसके, इतने लोगों तक वो निंदा चले जाती है, सैकड़ों लोगों के सामने वो लोग हमारे गुरुदेव की निंदा करते हैं, और फिर यूट्यूब से जब उनका वीडियो पब्लिश होता है तो वो लाखों करोड़ों लोगों तक जाता है। तो मित्रों, अब हमें क्या करना है, मैं आपको अभी बता रहा हूं। जो अमरावती में मैंने किया वो अभी आपको मैं यहाँ बताऊंगा। अभी हमको पूरे देश में करना है मित्रों कि kavi sammelan में कवि अब bapuji का नाम ले ही नहीं, लेने के बाद फिर वो माफी मांगे और वो, वो, वो हम उनके वीडियो देखे, फिर उनको जानकारी दे सब, फिर वे माफी मांगे, फिर उसका वीडियो हम पब्लिश करें, वो भी इतने लोगों तक ना पहुंचे। नहीं, अब हमारे गुरुदेव का नाम kavi sammelan के मंच पर उठना ही नहीं चाहिए, आना ही नहीं चाहिए। किसी भी कवि के जुबान पर हमारे गुरुदेव का नाम अब नहीं आना चाहिए। अगर आता है नाम तो केवल लोगों को जागरूक करने के लिए, लोगों तक सच्चाई पहुंचाने के लिए नाम लो आप लोग। और यदि नहीं आप लेना चाहते, नहीं आप में इतनी हिम्मत, तो निंदा तो अब गुरुदेव की आप नहीं करोगे। ये काम हमको मित्रों करना है। अमरावती में मैंने जो अभी मेरे हाथों गुरुदेव ने वो सेवा करवाई, गुरुदेव की करुणा कृपा से मेरे हाथों जो सेवा हुई वो मैं आपको दिखा रहा हूं, जो अभी हमें पूरे देश भर में करना है। तो मित्रों, यहाँ पे परसों kavi sammelan हुआ, कल ही, अ, कल नौ सितंबर, नौ अक्टूबर को, कल शनिवार नौ अक्टूबर को अमरावती में एक kavi sammelan हुआ। उसके पहले मतलब यह ये जो आयोजन किया ये जेसीआई ने किया। जेसीआई आप सभी जानते हैं, JCI Golden अमरावती, इन्होंने वो आयोजन किया था कल का। उसके पहले इन्होंने ही 2018 में भी एक आयोजन किया था। उस समय बड़े दिग्गज कवि आए थे जेसीआई के आयोजन में, तब भी किसी कवि ने bapuji का नाम व्यासपीठ से, उनके मंच से नहीं लिया हास्य kavi sammelan में। और कल जेसीआई द्वारा ही फिर आयोजन किया गया, जिसमें पद्मश्री सुरेंद्र शर्मा, ये बड़े दिग्गज कवि है, बहुत इनका नाम है, चार लाइना इनका प्रसिद्ध है।
पद्मश्री अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया है। उसके बाद और भी जो यहाँ आप देख रहे हो, चिराग जैन, जिनकी पत्नी अनामिका जैन अंबर भी प्रसिद्ध kaviyatri है, उन्होंने एक बार bapuji पर गलत टिप्पणी की थी, हमने उनसे संपर्क किया तो उन्होंने माफी मांगी थी। बड़ी सज्जन kaviyatri है, चिराग जी भी बड़े सज्जन है, चिराग जी से भी मेरे पीछे एक बार बात हुई थी, बहुत ही सज्जन लोग हैं ये, बड़े महान kavi है, दिग्गज kavi है, सज्जन है। तो इसमें आशकरण जी अट्टल ऐसा मुंबई से, चिराग जैन जी दिल्ली से, मनीषा शुक्ला जी नोएडा से और गोविंद राठी जी शाजापुर से, ये सब बड़े दिग्गज kavi, इनका कल kavi sammelan हुआ। लेकिन किसी ने भी bapuji के, bapuji पर कोई टिप्पणी नहीं की, bapuji की निंदा नहीं की, bapuji का जिक्र नहीं किया kavi sammelan में। तो क्यों, वो भी मैं आपको उसकी जानकारी दे रहा हूं, जो भी हमें पूरे देश में करना है मित्रों। तो 2018 में और अभी कल दस नौ अक्टूबर 2022 मैंने क्या किया, परसों मैंने यहाँ के जेसीआई के जो उनके प्रेसिडेंट है यहाँ के, उनको जाकर उनके क्लिनिक में जाके, डॉक्टर है, डेंटिस्ट है, उनके क्लिनिक में जाके मैं उनसे मिला, उनको मैंने लिखित में nivedan दिया। क्योंकि चार साल पहले जब मैंने इनको फोन किया था उस समय कोई उनके और प्रेसिडेंट थे, वो तो हर साल बदलते हैं, उस समय के जो उनके प्रेसिडेंट थे जेसीआई के, उनको मैंने फोन पे संपर्क किया कि आपके यहाँ आपने जो kavi sammelan आयोजन किया है, अक्सर हम देख रहे हैं कि बगैर जानकारी के, बगैर सच्चाई जाने ये लोग अनाप शनाप बकते हैं और bapuji जैसे महान संत का संत का अपमान करते हैं, उनकी निंदा करते हैं, तो ये आपके kavi sammelan में नहीं होना चाहिए। ये मैंने उनको नम्रतापूर्वक nivedan किया और कहा कि यदि वे नाम लेते हैं तो हम, चलिए वो nivedan मैं भी आपको पढ़ के बताऊं, क्योंकि अभी हमको ये पूरे देश भर में करना है। 2018 में जब किया, उनको मैंने फोन पे बात की तो उन्होंने कहा कि आप लिखित में nivedan दो। उस समय उन्होंने मुझसे कहा था जेसीआई के प्रेसिडेंट ने, तो मैंने उनको लिखित में nivedan पहुंचाया था। और इस बार जब मुझे पता चला कि फिर अमरावती में जेसीआई द्वारा kavi sammelan का आयोजन किया गया है, तो मैंने डॉक्टर साहब के क्लिनिक में जाके, जो अभी वर्तमान में उनके प्रेसिडेंट है जेसीआई के, उनको उनके क्लिनिक में जाके मिला, डेंटिस्ट है, उनको मैंने nivedan लिखित में मैं लेकर ही गया साथ में, उनको दिया। तो बड़े सज्जन है, जेसीआई का तो बड़ा अच्छा कार्य है, हम उनकी कोई मतलब उनकी सराहना ही करेंगे, अच्छा सामाजिक कार्य है उनका। तो मैंने डॉक्टर साहब को जाके उनके क्लिनिक में जब ये nivedan दिया तो उन्होंने बड़े प्रेम से उसको स्वीकारा और कहा कि मैं, बड़े सम्मान पूर्वक उन्होंने बात की कि आपके nivedan को मैं सब कवियों तक पहुंचाऊंगा जरूर, आपकी बात को मैं उनके उनके समक्ष रखूंगा, और वो उन्होंने किया भी। मैंने अभी जानकारी लिया कि कल kavi sammelan में कोई किसी kavi ने कोई अपमान किया, bapuji का नाम लिया, तो मुझे हमारे एक मित्र डॉक्टर हैं, वो भी जेसीआई के सदस्य हैं, उनसे मैंने जानकारी ली तो उन्होंने कहा कि नहीं मानो भाई, कल कुछ भी किसी ने ना केवल bapuji का, bapuji का नाम नहीं लिया, बल्कि किसी भी संत का नाम नहीं लिया, धर्म पे कोई उन्होंने टिप्पणी नहीं की, केवल सामाजिक, पारिवारिक और पॉलिटिकल तो वो तो रहता ही है, राजनीतिक उस पर तो हास्य व्यंग्य होता ही है, वो सब उन्होंने लिया, लेकिन संत का, किसी भी संत का नाम नहीं लिया। तो ये मुझे जानकारी मिली। मैं डॉक्टर साहब का, उनकी पूरी जेसीआई टीम का अभिनंदन करता हूँ, साधुवाद देता हूँ, और सब कवियों को भी, बड़े सज्जन कवि है ये सब, जिनका मैंने भी आपको यहाँ दिखाया, देखा आपने नाम जिनका मैंने लिया, जो कल यहाँ आए थे, बड़े सम, मैं उनको साधुवाद देता हूँ। और सभी कवियों को अभी अभी चलिए और अधिक विस्तार में नहीं करूंगा। अभी मैंने क्या nivedan इनको दिया था वो मैं आपको यहाँ पढ़ के इसलिए सुना रहा हूँ ताकि अभी हमें ये पूरे देश में करना है मित्रों। जहां भी kavi sammelan हो, जहां जहां भी आपको क्या करना है, अपने शहर में यदि kavi sammelan होता है तो वहां के जो आयोजक मंडल के प्रमुख हो, जो भी हो, जो भी संस्था आयोजन कर रही हो, उसके प्रमुख को जाकर मिलिए, उनको nivedan की कॉपी दीजिए और निश्चित वे सकारात्मक प्रतिसाद देंगे ही देंगे, जैसा मुझे अनुभव आया है। बाद में फिर सब हम करें, उनके वीडियो निंदा इतने लोगों तक पहुंचे, वो सब करें, ठीक है, लेकिन प्रयास पूरा ये हो कि यदि हमें पता चलता है पहले कि ऐसा आयोजन होने वाला है, पहले जाके nivedan दे दे। फिर वो kavi sammelan हो, चाहे कोई हास्य कलाकार हो, चाहे कोई गायक कलाकार हो, चाहे जो भी आयोजन हो, एक nivedan पहले जाकर दे दीजिए, bapuji का नाम उसमें लिख दीजिए और धर्म पर कोई टिप्पणी नहीं होनी चाहिए, साधु संतों पर नहीं होनी चाहिए भी उसमें जोड़ दीजिए भले ही, लेकिन ये काम हमें करना है। nivedan मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूं, इसमें थोड़ा बहुत बदलाव करके, थोड़ा बहुत तो आपको अपने हिसाब से, अपने शहर के हिसाब से उसमें जो भी बदलाव करना है आप कर सकते हैं, लेकिन ऐसे एक nivedan की कॉपी देना है। मैंने डिस्क्रिप्शन में अपने Telegram Channel की लिंक भी दी हुई है, आप उससे जुड़ जाइए। उसमें आप मुझसे और भी मैटर अपना, मतलब अपने शहर के हिसाब से कोई मैटर आप यदि आपको बनवाने में सहयोग, मैटर में सहयोग चाहते हो तो मुझसे आप सहयोग ले सकते हो। पर्सनल मुझे कांटेक्ट कीजिए, या फिर Telegram Channel में भी अपना इन सब बातों पर चर्चा होती रहेगी, वीडियो भी लिंक उसमें सब आती रहेगी, तो जरूर उससे जुड़िएगा। चलिए अभी वो nivedan मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। यहाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पर, और वो nivedan मैं आपको अभी पूरा पढ़ के सुना दूं। थोड़ा समय उसमें लगेगा, लेकिन एक आइडिया आपको, एक जानकारी मिल जाएगी कि मैंने ऐसा क्या लिखा था। स्क्रीन पे शायद आपको इतना साफ नहीं दिख रहा होगा, बहुत छोटे लेटर्स आपको, मतलब बहुत ही छोटा आपको नहीं पढ़ पा रहे होंगे आप, तो मैं पढ़ के बता रहा हूँ। मैंने ऊपर लिखा है कि kavi sammelan के मंच से ना हो पूज्य संत श्री आशाराम जी बापू का अनादर, 7 अक्टूबर 2022। कल kavi sammelan था 8 तारीख को, तो मैंने परसों ही उनको nivedan उनके क्लिनिक में जाके दे दिया था। और लिखा है कि प्रति सम्माननीय अध्यक्ष जेसीआई अमरावती, माननीय महोदय, जेसीआई द्वारा अमरावती में 8 अक्टूबर को आयोजित kavi sammelan के लिए प्रथम हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं स्वीकार करें। मैं भी अपने आप को एक kavi मानता हूं, इसलिए कवियों का बहुत सम्मान करता हूं, किंतु आजकल हास्य kavi सम्मेलनों में कवियों द्वारा पूज्य संत श्री आशाराम जी बापू का मजाक उड़ाया जाना मन को बहुत आहत करता है। पूज्य bapuji के देश विदेश में करोड़ों शिष्य है, जिनकी अपने गुरुदेव पर अडिग श्रद्धा है। bapuji का केस अभी हाईकोर्ट में चल रहा है। न्यायालय का फैसला आने तक पूज्य bapuji केवल आरोपी है, अपराधी नहीं। और हमें पूर्ण विश्वास है कि पूज्य bapuji के खिलाफ की गई साजिश का पर्दाफाश होकर रहेगा। निर्दोष bapuji जेल से रिहा होंगे। पूज्य bapuji पर व्यंग करना, तालियां बटोरने के लिए उन पर बहुत ही नीचे गिरकर अशोभनीय टिप्पणी करना, ये न केवल करोड़ों भक्तों की भावनाओं को ठेस पहुंचाना है, बल्कि ये एक तरह से न्यायालय का भी अवमान है, क्योंकि न्यायालय के निर्णय से पहले किसी भी आरोपी को अपराधी घोषित करने का अधिकार किसी को भी नहीं है। गैर हिंदुओं के धर्मगुरुओं पर कभी कोई टिप्पणी करने की हिम्मत नहीं करते, किंतु bapuji एक हिंदू संत है, इसलिए खूब मजाक उड़ाया जाता है उनका। डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी, सुरेश चौहान की जी जैसी कई बड़ी हस्तियों ने ये बात कई बार खुले मंच से कही है कि bapuji के खिलाफ चल रहा केस पूर्णतः बोगस है, उनको फंसाया गया है। पूज्य bapuji का मजाक उड़ाने वाले कई सज्जन कवियों ने सच्चाई जानने के बाद माफी मांगी है। देश के जाने माने कवि डॉक्टर सुनील जोगी जी, सरल संपत जी, अनामिका जैन अंबर जी, पूनम वर्मा जी, डॉक्टर अवस्थी जी, अरुण जैमिनी जी, अशोक सुंदरानी जी आदि ऐसे अनेक नाम माफी मांगने वाले कवियों की सूची में शामिल है। इन सभी सज्जन कवियों के माफी वाले वीडियो आप मेरे YouTube channel Manav Buddhadev पर प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। हंसाने के लिए कई मुद्दे हैं हमारे देश में, अतः करोड़ों लोगों के श्रद्धेय निर्दोष संत पूज्य आसाराम जी बापू पर अनावश्यक टिप्पणी ना करे, ऐसा nivedan आप हमारी ओर से kavi sammelan में आमंत्रित सभी सम्माननीय कवियों से करें, ऐसी आपसे विनम्र प्रार्थना है। 10 मार्च 2018 को ऐसा ही kavi sammelan आयोजित किया गया था। तब मैंने जेसीआई के तत्कालीन अध्यक्ष महोदय से फोन पर बात की थी। उन्होंने मुझे लिखित nivedan देने के लिए कहा था। तब ऐसा एक पत्र मैंने उनको दिया था, जो उन्होंने kavi sammelan के आमंत्रित सभी कवियों को पढ़वाया था। कवियों ने हमारी भावनाओं का पूर्ण सम्मान किया था। जेसीआई और कवियों द्वारा मिल रहे सहयोग के लिए मैं हृदयपूर्वक धन्यवाद देता हूं। अमरावती जिले के पूज्य bapuji के हजारों साधकों की ओर से मैं विनम्रतापूर्वक nivedan कर रहा हूं कि यदि पूज्य श्री पर किसी भी तरह की नकारात्मक टिप्पणी की गई तो हम कानून का उल्लंघन ना करते हुए कवि एवं आयोजकों के खिलाफ हमारे कानूनी सलाहकारों की सलाह से उचित कदम उठाएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। Manav Buddhadev, सचिव एवं media प्रभारी, श्री योग वेदांत सेवा समिति, अमरावती। और नीचे मैंने अपना मोबाइल नंबर भी दिया है संपर्क के लिए। तो मित्रों, इस तरह का एक nivedan, मतलब एक nivedan लिखे, नीचे अपना नाम लिखकर अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे, उसमें अपनी पोस्ट लिखे और उनको विनम्रतापूर्वक nivedan करे और फिर उनको चेतावनी भी दे। बिल्कुल दे, देनी चाहिए। हम तो bapuji के शिष्य हैं, हम कोई गुंडे थोड़ी है, हम कोई धमकाएंगे या गाली गलौज तो हम करेंगे नहीं, लेकिन कानूनी कार्रवाई तो हम कर ही सकते हैं। यदि हम पहले उनको nivedan दे रहे हैं तो उनकी नैतिक, उनका ये, उनका एक कर्तव्य है, उनकी नैतिक जिम्मेदारी है कि वे हमारे nivedan पे विचार करते हुए कोई ऐसी टिप्पणी ना करें। और हाँ, नीचे मैंने ये भी लिखा था कि ये पत्र केवल जानकारी हेतु media पार्टनर प्रतिदिन अखबार के कार्यालय को दिया जा रहा है। मतलब इसके कॉपी मैंने प्रतिदिन अखबार के कार्यालय को दी। अमरावती का बड़ा प्रसिद्ध और लोकप्रिय और बड़े सज्जन है उसके जो संपादक है प्रतिदिन अखबार, उनको भी मैंने जानकारी के लिए दिया। अखबार में न्यूज पब्लिश करने के लिए नहीं दिया, मैंने ऊपर लिखा था कि ये केवल जानकारी के लिए है जब उनको कॉपी दी। और नीचे इसमें भी मैंने ऐसा लिखा था ताकि इनको, आ, क्योंकि वो media पार्टनर थे प्रतिदिन अखबार इस आयोजन में, तो उनका भी आयोजन में प्रमुख भूमिका थी, इसलिए उन तक जानकारी जाना जरूरी था। बड़े सज्जन है वो भी प्रतिदिन वाले, तो ऐसे media वाले भी कई सज्जन हैं, जेसीआई जैसे क्लब के जो सब मेंबर है बड़े सज्जन लोग हैं, तो हमारी, हमारे nivedan का वो आदर करते हैं, हमारी भावनाओं का सम्मान करते हैं, kavi भी सब करते हैं। तो मित्रों ध्यान रखिएगा, जहां जहां भी kavi sammelan हो, आपके शहर में जब ये kavi sammelan होता है तो उन्हें पहले ही nivedan दे दीजिए, बिल्कुल दे दीजिए, क्योंकि वो निंदा करती है साधु संतों की, हमारे bapuji की। तो एक nivedan की कॉपी उनको पहुंचाइए और फिर उसका कहीं ना कोई अगर उसमें उपस्थित हम साधक नहीं भी हो सकते तो जानकारी लीजिए कि कहीं ऐसा कुछ उन्होंने बोला है क्या। यदि उसके बाद भी वो बोलते हैं फिर तो हमें कदम, हमारा उचित कदम हमें उठाना ही पड़ेगा उनके खिलाफ। चलिए, बहुत अधिक विस्तार नहीं करूंगा, बस आप इस सेवा को पूरे देश भर में अभी हमको मिलकर करना है। हरिओम, जय गुरुदेव।